हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका IGNOU BABA में। I hope you are doing well. दोस्तों, IGNOU के बहुत सारे स्टूडेंट्स पूछ रहे हैं कि क्या जून 2022 का जो term end examination form release हुआ है ऑनलाइन कोर्सेज के लिए, वो फिल कर सकते हैं कि नहीं। मतलब ऑनलाइन कोर्सेज के जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनके बहुत सारे मैसेजेस आए मुझ पर, तो मैंने सोचा इस पर एक कंप्लीट वीडियो बनाया जाए जिसमें बताया जाए कि कौन-कौन इस एग्जामिनेशन फॉर्म को फिल कर सकता है। यानी जून 2022 का ऑनलाइन कोर्स के लिए जो online examination form release हुआ है उसको कौन-कौन फिल कर सकता है। तो दोस्तों वीडियो का एंड तक देखिएगा, बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग और मज़ेदार वीडियो होगी क्योंकि इसमें आपका बहुत बड़ा डाउट क्लियर होने वाला है। आप देख सकते हैं मैंने IGNOU की ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन किया है जिसका लिंक है ignou dot A C dot in. जैसे ही आप इसको ओपन करोगे, स्क्रॉल करके नीचे की तरफ आओगे तो आपको ऑनलाइन सबमिशन का लिंक दिखेगा यहाँ पर, जिसमें लिखा हुआ है submission of online examination form for June 2022 of online programmes. ठीक है, जैसे ही आप इस लिंक पे क्लिक करोगे तो सबसे पहले आपके पास एक इंपॉर्टेंट नोट आएगा और इस इंपॉर्टेंट नोट में बताया गया है कि कौन-कौन इस एग्जामिनेशन फॉर्म को फिल कर सकता है। देखिए मैं पढ़ के बताता हूँ आपको। इसमें लिखा हुआ है students are required to fill up the examination form for June 2022 term end examination for the following courses. यानी कि इन सभी कोर्सेज के student June 2022 term end examination form को फिल कर सकते हैं। पहला कौन है? All the courses registered for the first year, re-registered for the second, third year in July 2021 session for undergraduate and postgraduate programs. अब इसका मतलब समझिए कि वो स्टूडेंट जिन्होंने 2021 में, मतलब जुलाई 2021 में अपना फर्स्ट ईयर में एडमिशन लिया था या सेकेंड ईयर में एडमिशन लिया था या थर्ड ईयर में एडमिशन लिया था UG और PG प्रोग्राम्स यानी ग्रेजुएशन या Post Graduation में, वो इसको फिल कर सकते हैं। बहुत ही क्लियरली लिखा हुआ है, देख लीजिए। इसमें जितने भी ग्रेजुएशन के स्टूडेंट हैं या Post Graduation के स्टूडेंट हैं, उन्होंने अगर जुलाई 2021 में एडमिशन लिया है वहीं इस एग्जामिनेशन फॉर्म को फिल कर सकते हैं। अब देखिए होगा क्या कि मान लीजिए आपने एडमिशन लिया मतलब जनवरी 2022 में, ठीक है, और फिर भी आप अप्लाई कर रहे हो, तो उसमें तो क्या है आपका फॉर्म तो ओपन हो जाएगा, सब्जेक्ट भी दिखा देगा वहां पर, आप फिल कर दोगे और पे भी कर दोगे, पर हो सकता है आपका एडमिट कार्ड ना रिलीज हो, ठीक है। तो यहाँ पर इन्होंने इसीलिए क्लियरली लिखा हुआ है कि ग्रेजुएशन और Post Graduation के स्टूडेंट्स के लिए ये मतलब कौन से ईयर के लिए एप्लीकेबल है, जुलाई 2021, यानी जुलाई 2021 या उससे पहले, ठीक है, उसके बाद के नहीं, मतलब कि जनवरी 2022 के स्टूडेंट या फिर मतलब इनके स्टूडेंट, मतलब 2022 के स्टूडेंट फिल ही नहीं कर सकते, जिन्होंने ऑनलाइन कोर्स में एडमिशन लिया है 2022 में, वो इसको फिल नहीं कर सकते। सेकंड में लिखा हुआ है all the courses registered in the July 2021 session for diploma and PG diploma programmes, जो ऊपर बताया सेम, बस डिप्लोमा और PG डिप्लोमा के लिए ही है। तीसरे में क्या बताया गया, all the courses registered in the January 22 session for the certificate and PG certificate programs. मतलब कि वो स्टूडेंट जिन्होंने सर्टिफिकेट और PG सर्टिफिकेट प्रोग्राम्स में एडमिशन लिया जनवरी 2022 में, वो भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। चौथे में लिखा है the courses for which term end examination have not been successfully completed और not appeared so far. मतलब कि वो कोर्स जिनका अभी तक कोई एग्जाम ही नहीं हुआ, मतलब और ना ही वो अपीयर हुए एक बार भी, तो वो भी अप्लाई कर सकते हैं इसमें। तो आई होप दोस्तों आपको क्लियर हो गया होगा कि मतलब कि किसको किसको अप्लाई करना है कि नहीं। मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ कि आप इसमें अगर मान लीजिए कि आपने एडमिशन लिया, क्या कहते हैं कि जो इसमें क्या कहते हैं जून सेशन में, ठीक है, सॉरी जुलाई सेशन में आपने एडमिशन लिया, ठीक है, जुलाई 2022 में, तो जुलाई 2022 में आपने एडमिशन लिया तो इसमें आप ओपन करोगे, जैसे ही आप इसको यहाँ पर चेक बॉक्स पे क्लिक करोगे और proceed to fill online form पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर इनरोलमेंट नंबर फिल करोगे, online programme चूज़ करोगे, एग्जाम मोड वगैरह चूज़ करोगे, इंडिया आउटसाइड इंडिया ये सब करके यहाँ पर फिल करोगे तो आपका क्या है कि ये फॉर्म तो आगे सबमिट हो जाएगा, लेकिन ये इन्होंने यहाँ पर बता दिया है कि ये किस सेशन के लिए है, किस सेशन के लिए है, मतलब कि जुलाई 2021 या उससे पहले के सेशंस के लिए है, ठीक है। तो आपका एडमिट कार्ड हो सकता है ना रिलीज हो, ठीक है। तो ऐसे में क्या होगा, आपका पैसा भी खराब जाएगा। तो आपको समझ में आ जाना चाहिए। ये बहुत सारे स्टूडेंट 2022 वाले मुझसे पूछ रहे थे क्या हम फॉर्म को फिल कर दे, फॉर्म फिल कर रहे हैं तो फिल हो रहा है। तो देखिए मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि ये आप अपने रिस्क पे कर सकते हैं, बाकी आगे ये नहीं बोलना है कि मतलब बताया कि नहीं गया आपको, ठीक है। आई होप दोस्तों आपको सब कुछ क्लियर हो गया होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि IGNOU के सभी इन्फॉर्मेशन के लिए हमारा चैनल ऑथेंटिक सोर्स है। Thank you very much.